गांधी जी का चश्मा प्रयोग करके मोदी जी ने देश को स्वच्छता का संदेश दिया था। उसी स्वच्छता के नाम पर हर छुटभैया नेता, कर्मचारी, कार्यकर्ता और प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री सफाई के नाम पर झाड़ू लगाता दिखाई दे रहा था। साथ ही हर रोज अखबार में करीब छह महीने तक कम से कम दस खबरें SWACHHBHARATABHIYAN की दिखाई देती थीं, लेकिन धीरे-धीरे गधे के सिर से गायब सींगों की तरह झाड़ू वाले नेता गायब हुए और स्वच्छ भारत अभियान जमीनी हकीकत से दूर कागजों तक पहुंच गया। ऐसा ही कुछ UP के PILIBHIT के बीसलपुर में हुआ, जहां स्वच्छता के नाम पर जमकर सरकारी खजाने को चूना लगाया गया। पूरे शहर में कूड़ेदान लगे कि कूड़ा इनमें डाला जाएगा, लेकिन कुछ ही दिनों में तस्वीर बदल गई और लगने लगा कि कूड़ा कूड़ेदान में डाला गया है या कूड़ेदान को कूड़े में फेंक दिया गया है। जरा इन तस्वीरों को गौर से देखिए, ये प्रधानमंत्री मोदी के सबसे संस्कारी सिपाही बाबा योगी आदित्यनाथ के UP की ही तस्वीर है। वही UP जहां बीजेपी की सरकार है और वही बीजेपी जिसका स्वच्छ भारत नारा है। ये नारा PILIBHIT के बीसलपुर में दम तोड़ रहा है और कूड़े में पड़ा कूड़ादान छप्पन इंच का सीना ठोक कर रो रहा है और कह रहा है कि कोई मेरा भी उद्धार करो। और इसके पीछे वजह क्या है, जरा नगर अध्यक्ष से सुनिए।
मैं समझता हूँ बीसलपुर नगर पालिका में कहीं ना कहीं पर इसमें धांधलेबाजी हो रही है। इसमें पूरी तरीके से सही तरीके के कूड़ेदान प्रयोग नहीं किए जा रहे हैं, ना सही जगह पे लगाए जा रहे हैं, जिसका प्रयोग जनता नहीं कर पा रही है ठीक ढंग से, और ना ही यहाँ पर जो है साफ स्वच्छता पे ध्यान दिया जा रहा है। नालों में बहुत ही गंदगी है।
बजबजाता नाला, सड़कों के किनारे कूड़े के ढेर और उस ढेर के बीच लगे कूड़ेदान बताते हैं कि कोशिश तो हुई लेकिन पुरजोर नहीं, बस पैसा निकाला गया, बारे न्यारे किए गए और फिर अधिकारी एसी की हवा में सब भूल गए और उसकी गवाही नगर अध्यक्ष ने भी दे दी। लेकिन सवाल नगर अध्यक्ष से भी है कि आपकी अध्यक्षगिरी कहां गायब हो गई। शहर के इन हालातों को देखकर आप नगर अध्यक्ष की जिम्मेदारी सिर्फ लापरवाही स्वीकार करने के लिए लेकर बैठे हैं या फिर कुछ काम भी करेंगे? तो उनका कहना था कि शिकायत की गई और अधिकारी ने क्या घुल खिलाया वो भी सुनिए।
इसकी मैं शिकायत शासन को भी कर चुका हूँ इससे पहले, जिसमें कि जो है निस्तारण रूप यहाँ के अधिशासी अधिकारी ने उस पर निस्तारण करके भेज दिया कि यहाँ पर नियमित सफाई होती है, नियमित जो है मच्छरों की दवाएं छिड़की जाती हैं, जबकि ऐसा नहीं है।
अब सवाल इस बात का है कि रिपोर्ट बनाने वाले आखिर अधिकारी कहां सोए हुए हैं। जब इन सवालों के जवाब ढूंढने के लिए हमारे संवाददाता ने अपने कदम दौड़ाए तो एक और चौंकाने वाला सच सामने आया कि पहले लगे कूड़ेदानों का तो प्रयोग नहीं हो पाया। नया प्लान ये है कि शहर में और कूड़ेदान लगाए जाएं। साथ ही खुलासा ये भी हुआ कि सफाई के लिए कूड़ेदान लगाने की कोशिश नहीं की जा रही, बल्कि सरकारी खजाने का पैसा कैसे ठिकाने लगाया जाए इसका प्लान बन रहा है। गजब है बाबा जी की सरकार और सरकार के संस्कारी सरकारी सिपाही जो सरकार की योजना को ही पलीता लगा रहे हैं और सरकार बजट देने के बाद ये भी देखने की जहमत नहीं उठा रही कि उसका दिया पैसा कहां खर्च हो रहा है। और सरकार जहमत उठाए भी क्यों, क्योंकि ये तो जनता का पैसा है जो टैक्स से आया है, उनकी जेब से कहां गया। खजाना खाली होगा तो टैक्स थोपा जाएगा। सरकार तो कार में घूम रहे हैं, बंगले में ब्लोअर की गर्मी का मजा ले रहे हैं और गांधी जी का चश्मा कह रहा है कि जहां स्वच्छ लिखा है वो भारत नहीं है और जहां भारत लिखा है वहां स्वच्छता नहीं है। राम राज के सपने दिखाने वालों के लिए आखिर में इतना ही कहने को मिलता है कि जय हो राम जी की, क्योंकि जनता तो राम भरोसे है और आगे भी रहेगी। स्वच्छता का क्या है, गंदगी पहले भी थी और आगे भी रहेगी। PILIBHIT से media halchal के लिए आशुतोष मिश्रा की रिपोर्ट।